ओम शांति, आप सबको फिर से स्वागत है आपके ही चैनल पर। आज हमारा पैंतीसवां दिन और आज का जो वरदान है, वो परमपिता परमात्मा हमें ये सिखाते हैं कि जैसे कि किसी युद्ध के मैदान पे कोई एक सेनानी होता है, वो सदा आगे बढ़ता रहता है। आपको याद होगा कि जितने भी युद्ध हुए हैं, उसमें सारे सेनानी पीछे नहीं हटने की जगह आगे बढ़ते थे, अपनी आहुति देते थे शरीर की। तो इसी प्रकार ये जो रूहानी सेना है, परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि इसका भी एक एम ऑब्जेक्ट है, जो जिस्मानी सेना होती है, वो भी चाहती है कि ढाबा बोल करके जो उनकी धरती जो किसी ने काबू में करी हुई है, नुकसान पहुंचाया हुआ है, उससे वो छुड़वाएँ। उसी तरह से परमात्मा हमें सिखाते हैं कि कैसे हम सारी आत्माएँ कलयुग में, सारी की सारी आत्माएँ क्यों मुक्ति में नहीं जा पा रही हैं, क्योंकि हमारे अंदर भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर फंसी हुई हैं। तो कई जन्मों से, कई हज़ारों सालों से बहुत सारे संत संन्यासी सब सारी दुनिया को मुक्त करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से वो वेजिटेरियनिज्म, शाकाहारी जो हमारी वृत्ति थी भारत में, वो लेके आए, किस तरीके से वो इंसान के अंदर अहंकार, लोभ, लालच हटाएँ। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि वो कार्य तो मेरा है कि जब तक मैं धरती पर नहीं आता हूँ तब तक मैं किसी को भी अपने साथ योग लगाना नहीं सिखा सकता। तो मुझे स्वयं धरती पर आना पड़ता है और मुझे योग सिखाना पड़ता है। याद कैसे करते हैं परमात्मा को। तो आज का वो जो युद्ध की बात है वो भी वही चीज़ के ऊपर है। आगे बढ़ते हैं आज के वरदान को लेकर के। युद्ध में डरने व पीछे हटने के बजाय बाप के साथ द्वारा सदा विजयी भवा। हमारे सेनापति कौन है? जैसे रूहानी सेना है ये, जिस्मानी सेना के अपने सेनापति होते हैं, है ना? तो इस रूहानी सेना के सेनापति स्वयं शिव परमपिता परमात्मा है, शिव बाबा है। और परमात्मा कहते हैं सेना में युद्ध करने वाले जो योद्धे होते हैं उन्हों का स्लोगन होता कि हारना व पीछे लौटना, है ना? हारना व पीछे लौटना कमजोरों का काम है। तो आप सोच सकते हो, योद्धा अर्थात मरना और मारना। तो अब हमारे सारे शास्त्रों में लिखा है कि जो युद्ध के मैदान में मरता है वही स्वर्ग जाता है। आपको याद होगा अगर, युद्ध का मैदान कौन सा? ये किसी और इंसान को मारना नहीं। युद्ध का मैदान ये नहीं कि बुरे लोगों को मारना। परमात्मा कहते हैं अपने अंदर की बुराई को मारना, ये है सच्चा युद्ध, ये है सच्चा जिहाद, यही है सच्ची सच्ची लड़ाई, जो कि अंदरूनी लड़ाई है। बाहर किसी व्यक्ति के साथ में वो तो पाप हो जाएगा।
वो तो परमपिता परमात्मा के सारे बच्चे हैं, सारी आत्मा उनकी रचना है, उनको मारना तो सबसे बड़ा पाप है। उनका जीव घात करना, उनको आत्मा को शरीर से अलग कर देना सबसे बड़ा पाप है। तो ये युद्ध कौन सा है जो हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है? ये एक अलग युद्ध है। ये तो परमात्मा कहते हैं आप भी रूहानी योद्धे, डरने व पीछे हटने वाले नहीं, है ना। कभी अहंकार का अटैक हुआ, कभी क्रोध का अटैक हुआ, सिचुएशन ऐसी बन गई, इंसान ने कुछ ऐसा बोल दिया कि क्रोध आ गया अंदर से, आगे बढ़े क्रोध में, फिर हार पड़े, हार खा ली, चपेट खा ली, मुक्की खा ली हमने, अरे क्रोध आ गया मुझको, यार ये तो नहीं होना चाहिए था। अहंकार आ गया, अरे मेरे को अहंकार क्यों आ गया, मेरे अंदर सोल कॉन्शियसनेस, आत्माभिमान होना तो ये अहंकार, देह का अहंकार कहाँ से आ गया? ये आता है, यही युद्ध में हार जीत है। कहीं ना कहीं आग में जल गए तांबे की तरह जैसे क्रोध के, कभी पहाड़ पे चढ़ करके अहंकार आ गया, मैं बहुत ऊँचा हूँ, मैं ज्ञानी बन गया हूँ, और गिर पड़े। कभी कभी काम कटारी, काम वासना, उसके संकल्प आ गए, कांटे लग गए हमें। तो इसी तरीके से हम क्या होते हैं, इस युद्ध के मैदान में भी हम गिरते उठते गिरते उठते, लेकिन कभी हार नहीं मानी। परमात्मा कहते हैं सदा आगे बढ़ते विजयी बनने वाले हो। ऐसे कभी नहीं सोचना कि कहाँ तक युद्ध करें, थक जाते हैं ना। जैसे हम आध्यात्मिक लाइन में भी क्या होता है कि जैसे एक योद्धा होता है, वो चलते भागता जाता है, बॉर्डर क्रॉस किया उसने, आगे बढ़ता गया, थक गया, अब और आगे नहीं बढ़ा था, भूख प्यास लग रही है। इसी तरीके से यहाँ पर भी क्या होता है, मेडिटेशन करते करते काम क्रोध लोभ मोह अहंकार के ऊपर जीत पाते पाते थक जाते हैं कभी कभी। अरे फिर से क्रोध आ गया, एक साल तक तो मैं बिल्कुल शांत थी आत्मा, अचानक से क्या हो गया, क्रोध कहाँ से आ गया, मैंने तो सोचा था मेरे अंदर, अंदर अहंकार बचा ही नहीं है, ये कौन सी सिचुएशन आ गई, ये कैसे हो गया, मेरे अंदर अहंकार उत्पन्न हो गया। तो ये चीज़ों में डरना नहीं है, आगे बढ़ना है, फिर इस पे पीछे हटेंगे, आगे बढ़ेंगे फिर पीछे हटेंगे। पर पीछे हटते जब है तो क्या है, शक्ति भरने के लिए। एक पलटन भी जब पीछे हटती तो क्या करती है, अपने सारे रिसोर्सेज, खानी, खाना, पानी, अनाज सब कुछ बटोरती है, धन संपत्ति सब कुछ बटोरती है, बंदूकें बटोरती है। तो यहाँ पर भी वही है, पीछे हटे, तपस्या में बैठे, फिर से मेडिटेशन और किया जोर से, और नॉलेज को अपने धारण किया। तो आगे कहते हैं ये तो सारी जिंदगी की बात है, लेकिन प्राप्ति क्या है? जब बहुत बड़ी प्राप्ति होती है, देश को पाना, देश के ऊपर फिर से अपना हक पाना वापस लड़ाई करते हुए, तो वो जो प्राप्ति है वो बहुत बड़ी प्राप्ति है। उसके बाद में सुख शांति है ना। तो बात है लेकिन है ना, जिंदगी की बात है, जिंदगी भर काम क्रोध लोभ अहंकार से लड़ना है, लेकिन पाँच हजार वर्ष की प्रारब्ध के हिसाब से यह सेकंड की बात है। आप सोचो जरा, परमात्मा कहते हैं मैं स्वर्ग बनाने आता हूँ, यदा यदा ही धर्म से। मैं जब आता हूँ कलयुग को स्वर्ग में परिवर्तन करता हूँ, तो वो जो स्वर्ग में जाने के लायक तुम्हें बना रहा हूँ, तो वो स्वर्ग के इक्कीस जन्म, वो आधा समय स्वर्ग आधा समय नर्क है ना, जैसे दिन और रात। तुम्हें दिन में जाना है तो दिन को याद करो कि तुम वो प्राप्ति हो रही है, तुम्हें वो सुख धाम, वो शंभाला, वो स्वर्ग, वो बहिश्त, वो प्राप्ति हो रही है, उसको मत भूलना कभी। वो याद रखोगे तो तुम हार नहीं मानोगे, गिरोगे उठोगे, गिरोगे उठोगे, लेकिन वहाँ तक पहुँचना है, अपनी भूमि तक पहुँचना है। तो प्रारब्ध के हिसाब से ये सेकंड की बात है, तो उसके हिसाब से तो क्या है, गिरे थोड़ा सा फिर उठ गए, है ना। सिर्फ विशाल बुद्धि बनकर बेहद के हिसाब से देखो। विशाल बुद्धि क्या होगी? जो कि दूर का देखे कि अच्छा मुझे ये प्राप्ति हो रही तो उसके लिए तो मैं मेहनत करूं। आईएएस के लिए कितना मेहनत करते हैं, सोलह सोलह घंटे पढ़ते हैं, है ना। कोई भी एग्जाम पास करने कितना घंटा पढ़ते हैं, तो यहाँ क्यों नहीं? यहाँ भी वही तरीके से पढ़ाई है आध्यात्मिक। Brahma Kumari is godly spiritual university, Brahma Kumari is ईश्वरीय विश्वविद्यालय में हम यही पढ़ते हैं कि हम कैसे काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के ऊपर जीत पाएं ताकि हम अगले युग के लिए तैयारी करें। कलयुग का अंत तो आपको दिख रहा है, बीमारियां आ रही हैं बड़ी बड़ी, विशाल विशाल बॉम्ब्स बना के रखे हुए हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब्स। पहले एक दो थे वर्ल्ड वॉर टू में, अब कितने हो गए। तो आप जानते हैं कि भविष्य में क्या होने वाला है। तो परमात्मा महाविनाश या महापरिवर्तन से पहले आकर के हमें ये ज्ञान देते हैं, योग सिखाते हैं ताकि हम तैयार हो जाएं, उस युद्ध में हम जीत पाएं। तो परमात्मा कहते हैं विशाल बुद्धि बनकर आगे का देखो, बड़ा सोचो, बेहद के हिसाब से देखो और बाप की याद का साथ, याद मतलब मीन्स मेडिटेशन के का साथ की अनुभूति द्वारा विजयी बनो। परमात्मा की जब साथ, परमात्मा की याद है तो शक्ति भरेगी, प्योरिटी भरेगी, उनसे रेज आएंगी, किरणें आएंगी और वही हमें आगे बढ़ाती हैं, जिसको कहते हैं याद या राजयोग। तो आपको सबको स्वागत है, आप आए राजयोग सेंटर पर अपने अपनी जगहों पर और ये मेडिटेशन सीखें। इसी के साथ में, इस वरदान के साथ में ओम शांति।